के अंदर हदबंदी की हत्मी रिपोर्ट सरकार को बहुत जल्द पेश की जा सकती है और इसके लिए बाकाइदा सरगर्मिया पेश की जा रही है और आज इमकान है कि हदबंदी कमिशन का इजलास मुनकिद हो जिसमें सभी लीडरान को या सियासी जमाति जो पहले शिरकत कर र में इजलास मुनकिद होने जा रहा और कल जो प्रोग्रेम में हमने खबर ब्रेक की थी कि मुक्तलिक जमातों के जमुकश्मीर के अंदर जिनोंने जीरी सी इंतखाबात में दो या तीन तीट सीट जीती हैं उनकी शिरकत अगली इजलास में कमिशन के हो गी या नहीं इसके म बाकी पार्टियों के तरफ से इसमें जो है वो जगा मांगी गई थी कि उनको भी थोड़ी स्पेस दी जाने चाहिए जो जो पार्टियां रेकोगनाइज पार्टियां जमुकश्मीर के अंदर अब इस पर भी आज फैसला आने का इमकान है कि कमिशन का जब इजलास होगा तो शायर अगले इजलास में तमाम पार्टियां जो कल हमने आपको ख़बर बताई थी उसके अब तस्दीक कमिशन के तरफ से की जाए जाने कुल जमाती इजलास के अंदर जो बड़ा फैसला लिया गया था और इस बात का इशारा दिया गया था कि सभी जमातों की नमाइं पार्टिगी दी जाए और उनका दाएरे अख्तियार किस तरीके का होगा उस सवाले से एक हत्मी लाइन को कीचा जाएगा जिसके बात बहुत जल्द हदबंदी कमशन का फुल बेंच का इजलास होगा जिसमें इन सभी मेंबरों को बोलने की इजाज़त दी जाएगी याने कहीं ने कहीं अब ये इजलास सीधे सीधे स्रीनगर के अंदर हो सकता है हदबंदी कमशन के जराय से जो हमारे पास खबर है कि अगले महीने के वस्त तक हदबंदी कमशन का एक और इजलास हो सकता है और ये इजलास दिल्ली के बजाए स्रीनगर के अंदर हो सकता है इस वक् पाटी उस फैसले को मानेगी बीजेपी अलरीडी अपनी रिप्रेजेंटेशन दे चुकी है लेकिन नाशनल कॉनफरंस के अंदर के जराय की खबर ये है कि जो तहरीरी खत हदबंदी कमिशन को लिखा गया है उस खत का अभी तक जवाब नहीं आया है गालिबनाद उसका जव भी तहरीर खत बंदी कमिशन की तरफ से किया जाएगा और वो रवारा किया जाएगा फारूक अब्दिला को याने आज कुछ नए मेंबरों को शामिल करने की बात होगी उसके साथ साथ जो इलेक्शन कमिशन ने मीटिंग गुजशता दिनों ली थी डिप्टी एलेक्शन कमिशनर ने जब सबी जिल्ला तरकी आती कमिशनर से अनलाइन बात जीत वी थी तो उस दोरान जो खाका कीचा गया था जो बाते साबने आई थी उस पर भी आज गुफ्तगू होगी और ये फैसला लिया जाए तो काए आज सबकी नजरें हदबंदी कमिशन पर दिनली के अंदर रहेंगी कि क्या कुछ वहां पर हो सकता है अब बढ़ते हैं जी आगे